Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे what is politics, मजेदार टॉपिक। जी हाँ, ये जो हमारी बुक है प्यारी सी political theory, political theory book का नाम सुनते से हम क्या थॉट इमेजिन करते थे कि ये Politics से जुड़ी हुई किताब है। अब जब आपने ये सोच लिया था कि ये Politics से जुड़ी हुई किताब है, तो मैं आपसे सवाल पूछता हूं कि Politics क्या होता है। ठीक, पिछले वीडियो में मैंने आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन दिया था, तो शायद मैं वो भ्रम तोड़ पाया हूं कि Political Theory Politics से जुड़ा हुआ है। Political Theory Politics से जुड़ा हुआ नहीं है, Political Theory हमसे जुड़ी हुई किताब है। ठीक है, अब हमसे जुड़ी हुई किताब है वो आपको समझ आ गया, लेकिन अभी जो मैंने आपसे सवाल पूछा है कि अगर आप मानते हो कि Political Theory जो है Politics से जुड़ी हुई किताब है, तो Politics को आप क्या समझते हो बताओ, क्योंकि Politics मेरे अकॉर्डिंग तो हम ही Politics हैं। ठीक है, ये हम ही Politics क्या है ये वीडियो के एंड तक आपको क्लियर हो जाएगा। फाइन, चलो तो अब सवाल जवाब पे आते हैं। आपने सोचा होगा, देखो मैं बताता हूं आपने क्या सोचा होगा। What is politics सुनते से ही सबसे पहले कुछ, कुछ स्टूडेंट्स के मन में विचार आया होगा कि सर Politics का मतलब ये होता है, आ, मतलब आपने एक पॉलिटिकल लीडर की इमेज को विजुअलाइज कर लिया होगा। ठीक है, अपने अपने फेवरेट जो भी हैं, मुझे उसमें इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन आपने पॉलिटिकल लीडर्स को इमेजिन कर लिया होगा जैसे ही मैंने पूछा होगा what is politics, है ना। ठीक, फिर कुछ लोगों ने ऐसा सोच लिया, you sir क्या पूछ लिया, Politics तो खराब चीज है। अब मान लो कि कोई ऐसा भी है जिसके पेरेंट्स Politics में, तो आपको लगेगा Politics का नाम सुनते से आपको ऐसा लगेगा कि सेवा कर रहे हैं वो सारी चीजें। ठीक है, तो Politics का मतलब क्या है वो हर इंसान के मतलब पर निर्भर करता है। जी हाँ, इसका मतलब ये हुआ कि the meaning of politics varies according to the people. आया समझ में? तो you would have notice that people have different ideas about what is politics. देखो अच्छे से समझना, आ, मतलब इसको ऐसे समझो कि हम बातचीत ही कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं ऐसा कभी मत सोचना, हम बातचीत ही कर रहे हैं, क्योंकि मुझे तो बहुत मजेदार सब्जेक्ट लगता है ये। ठीक है, तो इसे देखो क्या लिखा है कि you would have notice that people have different ideas about what is politics. पहली चीज, Politics एज पब्लिक सर्विस। ठीक, कुछ लोग जो होंगे ना, एक सेक्शन जो होगा सोसाइटी का, वो Politics को पब्लिक सर्विस की तरह देखेगा। कौन देखेगा? जैसे मान लीजिए जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं, ठीक है, वो लोग जो Politics में कंटेस्ट करने वाले हैं, मतलब जो अब चुनाव लड़ने वाले हैं, टिकट विकेट ले लिया, पैसे वैसे देके, अब वो क्या करने वाले हैं, चुनाव लड़ने वाले हैं। ठीक है, या फिर कह लीजिए उनके फैमिली मेंबर्स, जो लोग Politics में एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जो फॉलोअर्स हैं, जो पार्टिसिपेंट्स हैं, जो एक्टिव मेंबर्स हैं पॉलिटिकल पार्टीज के, वो सारे लोग Politics को कैसे देखते हैं? वो लोग Politics को पब्लिक सर्विस की तरह देखते हैं, ये देश मेरा है, देश की सेवा करेंगे, Politics में जाएंगे। ठीक है, वो लोग Politics को ऐसे देखते हैं, वो अपने भाषणों में भी ऐसे ही बोलते हैं, क्या कि आप मुझे वोट दो, वोट दोगे मैं अगर आपका मान लीजिए कि लीडर बनता हूं, मैं आपका जो भी सांसद बनता हूं, मैं आपका एमएलए बनता हूं, जो भी बनता हूं, मैं प्राइम मिनिस्टर बनता हूं, मैं चीफ मिनिस्टर बनता हूं, मैं देश को चमन कर दूंगा, मैं देश को सुधार दूंगा, ये सारी चीजें। ठीक है, तो वो क्यों ऐसे प्रॉमिस करते हैं? क्योंकि उनके अकॉर्डिंग Politics का मतलब क्या है कि देश की सेवा करना, हम Politics में जाएंगे, हम देश को आगे ले जाएंगे।
होते भी हैं, ठीक है। कुछ sincere political leaders, political participants होते हैं, कुछ विजनरीज होते हैं। तो आज देश अगर आगे आया है तो वो उन लोगों की सोच थी, ठीक है, उन्होंने एक्टिवली Politics को सही तरीके से चलाया है, उन्होंने उस पब्लिक सर्विस के नोशन को क्या किया, अपनी लाइफ में उतारा है, ठीक है, और उस चीज को उन्होंने अपने कार्य में दिखाया है, तभी तो देश आगे बढ़ा। तो कुछ लोगों का Politics को लेके ये आइडिया रहता है कि Politics इज पब्लिक सर्विस। वो कुछ लोग कौन है वो भी मैंने आपको बता दिया, जो Politics से डायरेक्टली जुड़े हुए हैं, जो Politics में एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इलेक्शंस में जुड़े हैं, पॉलिटिकल पार्टीज हैं, वो लोग ये मानते हैं कि politics is a kind of public service, ठीक है, सही है, ठीक है, उनकी डेफिनेशन हो गई। दूसरा, ठीक है, कुछ एक सेक्शन जो है, मैंने आपको क्या बताया कि people have different ideas about what politics is, लोग अलग-अलग सोच रखते हैं कि Politics क्या है। तो a section of group would believe that politics is manipulation, politics is scam, ठीक है, politics is a way to promote self interest. चुभे ना ये शब्द थोड़े से, ठीक है। तो एक सेक्शन सोसाइटी का ये होता है, जैसे मान लीजिए कोई एक इंसान जो परेशान है अपने देश की गवर्नमेंट से, वो इंसान क्या बोलेगा, अरे Politics तो क्या है, एक तरह का स्कैम कर रहे हैं, देश चलाने के नाम पे देश को लूट रहे हैं, अपनी जेबें भर रहे हैं। सुना होगा आपने ऐसा, कुछ अंकल जो चौराहे पे बैठ के डिबेट करते हैं उनका यही रहता है, ठीक है, जो बहुत ज्यादा परेशान है पॉलिटिकल पार्टी से, उनके आर्ग्यूमेंट्स ऐसे ही रहेंगे कि Politics क्या है, it is a way to manipulate things, ठीक, जो जिसके पास पावर आ गई है तो उस पॉलिटिकल पार्टी के सारे चिंटू से लगा के बड़े भैया तक सब क्या कर रहे हैं, अपने अपने हिसाब से अपनी अपनी चीजों को सेट करते जा रहे हैं, स्कैम कर रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं। Politics देश की सेवा हुआ तो दूर है, वो तो अपनी सेवा में लगवा लिया उनने पूरी मशीनरी को। उनके घर के बाहर देखो इतनी गाड़ियां खड़ी रहती, इतनी पुलिस वाले खड़े रहते हैं, सब उनके लिए बना है कि देश के लिए बना है, मतलब पूरा फ्रस्ट्रेशन बाहर निकल आता है, ठीक है। तो क्या है, कुछ लोगों को, कुछ लोगों की जो डेफिनेशन रहेगी Politics को लेके वो क्या रहेगी, politics as manipulation, scams and way to promote self interest, ठीक है। इस चीज को हम आपको और अच्छे से एक्सप्लेन करके देते हैं। जैसे आपकी बुक में ये जो कार्टून दिया है ना, इस कार्टून के मीनिंग को समझना। देखो कुछ लोग Politics को स्कैम से क्यों जोड़ते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कि पॉलिटिकल लीडर्स ने जो पॉलिटिकल ऑफिसेज में थे उन्होंने मिलकर क्या क्या बड़े बड़े स्कैम किए हैं, और वो इसलिए कर पाए क्योंकि उनके पास में पावर थी, उस पावर का गलत इस्तेमाल करते उन्होंने अपनी जेबें भरने की कोशिश करी है। टू जी, थ्री जी, बोफोर्स नाम ले दो तो फिर बहुत सारे हैं, ठीक है, चारा घोटाला, तो ये सारा सब कुछ है, ठीक है। अब लेकिन अगर आप देखोगे तो इसी सेंस में एक इमेज क्या बन जाती है सोसाइटी में, तो ये कार्टून में बहुत अच्छी लाइन लिखी, क्या, you must retire from politics, ठीक है। आंटी जी बोलती है अपने हस्बैंड से कि you must retire from politics at once, क्यों, your activities are having a bad influence on him, मतलब उनके बच्चों के ऊपर उनकी एक्टिविटी का एक बुरा प्रभाव पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि आंटी क्या कहती है कि he thinks he can get away with lying and cheating, ठीक है। तो get away with lying and cheating, बच्चे को लगता है कि झूठ बोल के चीटिंग करके मैं बच सकता हूं।
और इस इस चीज के लिए मम्मी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसको रिस्पॉन्सिबल मान रही है? मम्मी रिस्पॉन्सिबल मान रही है पिताजी को। क्यों? क्योंकि बच्चे ने ये देखा पापा भी तो झूठ बोल, पापा Politics, Politics में है, पापा पॉलिटिशियन है, पापा झूठ बोलते हैं, चीटिंग करते हैं, फिर भी उन्हें वोट मिल जाते हैं, जीत जाते हैं। तो बच्चे को लगता है कि Politics का मतलब यही होता है, झूठ बोलो, चीटिंग करो और आगे निकल जाओ, ठीक है। तो एक मतलब ये कार्टून के एक सटायर, एक तरह से कार्टून बताता है सोसाइटी में Politics की इमेज क्या है, ठीक। और वही चीज यहां पे बताई गई कि Politics को एक सेक्शन जो सोसाइटी का वो मैनिपुलेशन, वो स्कैम या फिर वो way to promote self interest की तरह देखता है, ठीक है। और अब आप जैसे देखोगे इस चीज को तो हम, हम मतलब कितना नेगेटिव इमेज लेके चलते हैं Politics का, वो हम अपनी आम बोलचाल में भी आपको देखने को मिल जाएगा। एग्जाम्पल दूं मैं आपको बहुत अच्छी तरह से। जैसे क्या होता है कि अगर एक ऑफिस में सारे लोग काम कर रहे हैं, ठीक है, ऑफिस छोड़ो आपके स्कूल में ही आते हैं, चलो हाँ स्कूल से ज्यादा अच्छे से रिलेट कर पाओगे। आपके स्कूल में आते हैं हम, एक बच्चा है चश्मा लगाता है, बहुत ज्यादा पढ़ाई करता है वो बच्चा, ठीक है, और वो क्या करता है, चालाक बहुत है लोमड़ी की तरह। तो वो क्या करता है कि जो दूसरा ग्रुप है तो दूसरे ग्रुप वो अकेला बैठा रहता है, और वो क्या करता है टीचर के पास धीरे से जाके दूसरे ग्रुप की आ, मतलब मान लीजिए आप अगर किसी तरह से आप बात कर रहे थे किसी क्लास में, आप अटेंशन पे नहीं कर रहे थे, किसी टीचर के आपने क्या कर दिए थे, कुछ मीम्स बना दिए थे, तो बच्चा जाके क्या करता है, वो टीचर को चुगली कर देता है, ठीक है, वो टीचर को चुगली कर देता है। तो जिसकी उसने चुगली करी है, ठीक है, तो वो ग्रुप क्या बोलेगा, यार ये चश्मिश तो क्या करता है, ये चश्मिश Politics करता है, ठीक है। अब रुको दो मिनट के लिए सोचो, आपने बोल दिया सारी कहानी एक तरफ है, ठीक है, अब दो मिनट के लिए रुक के सोचो कि आपने क्या शब्द बोला कि ये लड़का जो है ये Politics करता है। मतलब Politics का मतलब क्या हो गया कि हमने उसकी नेगेटिव इमेज लेके चल रहे हैं हम Politics की, कि हम ये Politics करता है, इसका मतलब क्या है कि उसने कोई अच्छा काम थोड़ी करा। अगर मान लो किसी आपकी क्लास के किसी स्टूडेंट ने क्या करा है, जूनियर्स की बहुत मदद करी है, उसने उसको नोट्स दिए, सारी चीजें कर दिए, तो अब आप तब ऐसा नहीं बोलोगे कि ये Politics करता है, तब आप बोलोगे तो अच्छा काम कर रहा है, ठीक है। और लेकिन किसी ने कुछ गलत काम किया, किसी ने चुगली करी या फिर किसी ने क्या कर दिया, दो लोगों को लड़वा दिया, तो हम क्या बोलते हैं कि ये Politics करता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि हम Politics की क्या लेके चल रहे हैं, नेगेटिव इमेज लेके चल रहे हैं। आया ना समझ में, कनेक्ट कर पा रहे हो? हम Politics की नेगेटिव इमेज लेके चल रहे हैं, ठीक। आप जैसे देखोगे तो बहुत सारे लोग जैसे पॉलिटिशियंस के अलावा, अब हम क्या प्रिज्यूम करके चलते हैं, politics is what politicians do, जो पॉलिटिशियंस कर रहे हैं वही Politics है। तो अगर पॉलिटिशियंस स्कैम में पकड़े जा रहे हैं तो हम क्या बोल देते हैं कि यही Politics है, Politics में स्कैम ही होते हैं, ठीक है। अब अगर आप दूसरे प्रोफेशन से जुड़े हुए लोगों को देखोगे, बिजनेसमैन से जुड़े हुए लोगों को देखोगे, मतलब जो बिजनेस से जुड़े हुए हैं, ठीक है, उन लोगों को देखोगे, स्पोर्ट्स से जुड़े हुए हैं, कोई एक्टर है, वो लोग जो हैं, तो वो क्या बोलते हैं कि we don't want to get into the politics, ठीक है। वो ऐसे ही बोलते हैं ना, we don't want to get into the politics. क्यों? क्योंकि वो Politics का एक नेगेटिव साइड दिखा रहे हैं कि Politics में जाएंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, सब हमारी धज्जियां उड़ जाएगी, ठीक है। लेकिन अल्टीमेटली होता क्या है कि आप जैसे देखोगे, एक समय पे एक्टर थे Politics में आ गए, एक समय पे बिजनेसमैन थे Politics में आ गए, बिजनेसमैन है तो वो खुद चुनाव नहीं लड़ेंगे लेकिन अपना पैसा जो है पॉलिटिकल पार्टी तक बराबर पहुंचाएंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि उन्हें पता है कि आज जो पावर में आएगा कल वो हमारी मदद करेगा। तो Politics की स्थिति कुछ इस तरह से है कि Politics करता सब कोई है, ठीक है, पर Politics में खुल के दिखाना कोई नहीं चाहता, Politics में खुल के आना कोई नहीं चाहता है, ठीक है। तो Politics की इमेज क्या है, बहुत एक तरह से देखा जाओगे तो ब्लरी इमेज है, ठीक है, सब एकदम ब्लर है, क्लियरिटी नहीं है उसमें कि Politics क्या है। Politics जो पॉलिटिशियंस करते हैं वो है, पॉलिटिशियंस बोलते हैं तो पब्लिक सर्विस है, लेकिन हमें देखने को तो ये मिलता है स्कैम हो रहे हैं, मैनिपुलेशन हो रहे हैं, अपने खुद की जेबें भरे जा रही है। तो Politics है क्या चीज आखिर, ठीक है। इस तरह का सिर पकड़ लिया आपने भी, बहुत सारे मैंने आपको एंगल दिखाए हैं Politics के, तो चलो देखते हैं क्या है, ठीक है। We are thus confronted with conflicting image of politics, ठीक है। Conflicting image images of politics मैंने बताई, एक समय पे कोई अच्छा बता रहा है, कोई उसको गलत बता रहा है, आखिर आखिर है क्या Politics? तो बहुत सारे सवाल उठते हैं हमारे मन में। क्या सवाल उठते हैं? Is politics an undesirable activity? क्या Politics एक अनडिजायरेबल एक्टिविटी है? जब मैंने आपको बताया Politics स्कैम है, उसको हम मैनिपुलेशन की तरह समझते हैं, तो क्या वो एक अनडिजायरेबल एक्टिविटी है that we should stay away from and get rid of? मतलब जिन्हें करना है करना है, तो हम तो उससे दूर रहे, ठीक है, we should get rid away of it, ठीक है। क्या ये सोचना सही है हमारा? ठीक है, एक सवाल ये आता है कि Politics को मारो एक तरफ लात, हम तो अपना काम करेंगे, हमें कुछ लेना देना नहीं Politics से। मतलब Politics को हम किस एंगल से देख रहे हैं? Politics is what politicians do, हम उस नजरिए से देख रहे हैं, बोल रहे हैं उन्हें करने दो, हम तो अपना काम करेंगे, ठीक है, we should get rid of it, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन ये भी आता है, is it worthwhile activity which we must engage with in order to make a better world, ठीक है। अब जैसे मैंने आपको बताया पब्लिक सर्विस, कुछ पॉलिटिशियंस हुए जिन्होंने नारा दिया, जिन्होंने मतलब अपनी स्पीचेस में बोला, ठीक है, सीना ठोक कर बोला क्या कि वो पावर में आएंगे तो वो क्या कर देंगे, देश को नई ऊंचाइयों पर ले जाएंगे। मतलब उन्हें ऐसा लगता है कि Politics की मदद से क्या किया जा सकता है, देश को सशक्त किया जा सकता है, देश को मजबूत किया जा सकता है, देश को आगे ले जाया जा सकता है, ठीक। तो क्या वो एक वर्थवाइल एक्टिविटी है जब कोई इतने कॉन्फिडेंस से बोल रहा है कि Politics करना पड़ेगी, Politics में आना पड़ेगा, हमें पावर दो, कोई पावर मांग रहा है, तो क्या Politics सच में एक ऐसी एक्टिविटी है जिसमें पार्टिसिपेट करने से, जिसमें हम अपने आप को अगर एंगेज कर देंगे तो हम वर्ल्ड को एक बेटर प्लेस बना देंगे, ठीक है। वर्ल्ड वाइड आप जैसे देखोगे यूनाइटेड नेशंस, वर्ल्ड के अलग अलग जो सुप्रीम्स होते हैं, ठीक है, मतलब कोई प्रेसिडेंट, कहीं प्राइम मिनिस्टर, कहीं चांसलर, ये सारे लोग अल्टीमेटली पावर में क्यों आना चाहते हैं? क्योंकि वो वर्ल्ड को एक बेटर प्लेस बनाना चाहते हैं। तो क्या Politics सच में सही है या फिर Politics से दूर रहा जाए? सवाल कंट्राडिक्टरी और कंफ्लिक्टिंग है, ठीक है, दोनों सवाल नॉर्थ पोल साउथ पोल की तरह है, तो क्या करना चाहिए आखिर? ठीक, सवाल आए बहुत सारे, चलो जवाब देखते हैं। Is it good और बैड? सिंपल सा यस और नो में आपसे अगर सवाल पूछा जाए कि Politics में पार्टिसिपेट करना या फिर politics, is it good और बैड? सोचो दो मिनट के लिए, दो मिनट, दो चार सेकंड का समय देते हैं, दो मिनट का नहीं, चार सेकंड का समय देते हैं। Your time starts now. सोचो Politics सही है या नहीं है, ठीक है। सोच लिया सबने अपना अपना जवाब। अब देखो किसी ने यस सोचा होगा, किसी ने नो सोचा होगा। जो डिप्लोमेट है, ठीक है, जिसको आगे ब्यूरोक्रेट बनना है, उसने अपना ब्यूरोक्रेटिक आंसर लिया होगा कि सर Politics तो सही है लेकिन सही मायने में इस्तेमाल करना चाहिए। सही जा रहे हो आप, सही रास्ते पे हो। तो देखो Politics is good, ठीक है, but wrong interpretation of politics, ऐसे समझ सकते हो कि wrong interpretation of politics but it is integral part of our society, ठीक है। हम जो इंटरप्रिटेशन निकाल रहे हैं कि Politics स्कैम है, Politics मैनिपुलेशन है, Politics जो है it is a way of promoting self interest, हम जो इंटरप्रिटेशन निकाल रहे हैं ना, वो इंटरप्रिटेशन हमने Politics का गलत निकाला है। जो मैं कह रहा हूं कि Politics को आप नेगेटिव इमेज में दे, देख रहे हैं ना कि किसी ने किसी की चुगली करी, किसी ने दो लोगों को लड़ाया, तो हम बोलते हैं कि यार बहुत Politics करता है ये। तो हमने जो Politics का इंटरप्रिटेशन निकाला वो गलत है, ठीक। लेकिन Politics हमारी सोसाइटी का एक इंटीग्रल पार्ट है, हमसे जुड़ा हुआ एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है Politics. कैसे? तो हमारे लीडर्स खुद बोलते हैं, जैसे आप महात्मा गांधी का अगर स्टेटमेंट देखोगे तो महात्मा गांधी क्या कहते हैं? Mahatma Gandhi once observed that politics envelopes us like the coils of snake and there is no other way out but to wrestle with it, ठीक है। ये एक्सप्लेन कर देते, आप सोच रहे होंगे पता नहीं स्नेक भी आ गया, क्या क्या आ गया, Political Theory पढ़ रहे हैं, Politics पढ़ रहे हैं, स्नेक पढ़ रहे हैं, सर क्या क्या पढ़ा रहे हो, ठीक है। तो देखो महात्मा गांधी एक बहुत अच्छे एग्जाम्पल से बताते हैं। सांप जब आपको कुंडली मार लेता है ना, कुंडली, सांप की कुंडली समझते हैं, ऐसा मतलब पूरा लपेट लेता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे ये आप हो, ठीक है, आप नहीं हो, आप बोलोगे सर हमारे ऊपर ही सारे एक्सपेरिमेंट करते हैं, चलो मैं हूं, ठीक है। अब क्या होता है, आप जा रहे थे और आपके पैर में, जैसे यहाँ पे एक सांप था ये, तो सांप आपके पैर में इस तरह से क्या कर लेता है, गोल गोल रानी पूरा लपेट जाता है आपके पैर में, तो वो क्या है, वो कॉइल ऑफ स्नेक कहलाएगी, ठीक। तो महात्मा गांधी उसका एग्जाम्पल लेते हैं कि ये हमारी सोसाइटी है, ये मैं जो हूँ वो सोसाइटी, मेरा पैर जो है वो सोसाइटी है। अब सोसाइटी के आजू बाजू क्या है, Politics एक तरह से सांप की तरह कुंडली मार के बैठी हुई है, आप Politics से दूर नहीं जा सकते, वो तो कुंडली मार के बैठा है ना आपके ऊपर, कह सकते हैं आपको लपेट लिया उसने, ठीक है, तो आप उससे दूर नहीं जा सकते हो, आप उसको अपने आप से अलग नहीं कर सकते हो। जो मैंने बताया ना, it is the integral part of our society, ठीक है, वो आपसे जुड़ा हुआ है। कर क्या सकते हो, बस अब आप उससे लड़ो, अब आप कोशिश करो कि आप उसको आ, मतलब कैसे उसे अपने आप को नुकसान ना पहुंचाने दो, लेकिन वो आपसे चिपका हुआ रहेगा, आपसे जुड़ा हुआ रहेगा, ठीक है। तो महात्मा गांधी इसी चीज को एक्सप्लेन करना चाहते हैं कि Politics से दूर भाग जाना या फिर ये सोच लेना कि Politics जो एक बहुत मैनिपुलेटिव, एक स्कैमफुल चीज है, we should get rid of it, ये सोचना गलत है। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली जैसे आप बात करते हैं कीचड़ है, कीचड़ को साफ करना है तो आपको कीचड़ में उतरना पड़ेगा, ऐसे दूर से मंत्र पढ़ दोगे कीचड़ अपने आप चल के नहीं निकल जाएगा, आया ना समझ में? तो उस कीचड़ को साफ करना है तो आपके कपड़े भी गंदे होंगे और आपको उस कीचड़ में उतरना पड़ेगा। वही चीज यहां पे बताई गई है सिंपल सी, ठीक। तो what is politics पे थोड़ी सी पिक्चर क्लियर हुई है ना, Politics सही या गलत नहीं है, Politics सही तरीके से की जाना चाहिए, ये सही होगा, और सही तरीके से नहीं की जाएगी तो वो गलत होगा। आ गया ना बच्चों समझ में, ठीक है। अब देखो तो हम क्या कह सकते हैं कि अच्छा सही है, आ गया समझ में कि Politics सही तरीके से की जाना चाहिए, Politics गलत तरीके से की जा रही है, सर उसका रॉन्ग इंटरप्रिटेशन है, वो हमारी सोसाइटी का इंटीग्रल पार्ट है। लेकिन आखिर Politics करना ही क्यों, ठीक है, सवाल एक ये भी आता है मन में कि Politics करना ही क्यों है। तो देखो अब इसका जवाब देखते हैं हम। क्या होता है कि हम एक सोसाइटी की तरह जीते हैं, ठीक है, ऐसा तो नहीं है ना कि एक हिमालय पे रह रहे हैं, कोई सहारा डेजर्ट में रह रहा है, कोई अंटार्कटिका पे रह रहा है, बस अलग अलग तीन लोग रह रहे हैं। हम एक समाज की तरह जब रहते हैं तो हमारे बीच में जो रिसोर्स रिसोर्सेज है ना, उन्हें अब रिसोर्सेज की हम जैसे बात करते हैं, फॉर एग्जांपल रिसोर्सेज की हम क्या बात करते हैं कि पेट्रोलियम है, ठीक। अब पेट्रोलियम जो है तो पेट्रोलियम क्या है, पेट्रोलियम एक स्कार्स रिसोर्स, हर रिसोर्स स्कार्स होता है, ठीक है, हर रिसोर्स की कमी रहती है। लैंड की बात कर लो, आप पेट्रोलियम की बात कर लो। अब क्या चाहिए कि एक इंसान जो है पर्सन ए, उसे भी पेट्रोलियम चाहिए, पर्सन बी को भी चाहिए, पर्सन सी को भी चाहिए, पर्सन डी को भी चाहिए, सबको पेट्रोलियम चाहिए। रिसोर्सेज जो है वो सभी को चाहिए रहेंगे। अब आप किसको दोगे किसको नहीं दोगे, तो जो पावरफुल है वो तो कमजोर से छुड़ा लेगा, ठीक है। अब जो कमजोर है तो वो रोता रह जाएगा, ठीक है, वो डिप्राइव हो जाएगा। तो यहाँ तो क्या हो गया, फिर जंगल राज हो गया। जैसे जंगल में चलता है, हिरण है, हिरण अगर तेज नहीं दौड़ेगा तो शेर उसको खा जाएगा, शेर हिरण नहीं खाएगा तो शेर मर जाएगा। तो उस सेंस में क्या है, फिर पावर के बेसिस पे चीजें चलेगी, और पावर के बेसिस पे चलेगी चीजें तो वीक हमेशा हारेगा, ठीक है। तो उस सेंस में जब आप एक सोसाइटी के फॉर्म में रहते हो तो आपको चीजों को फॉर्मलाइज्ड वे में, जो आप पॉलिटिकल आइडियाज वैल्यूज की बात करते हो ना कि इक्वालिटी होना चाहिए, फ्रीडम होना चाहिए, जस्टिस होना चाहिए, न्याय की बात करते हो आप, तो वो सारी चीजें कैसे आएगी, ठीक है। उन सारी चीजों को सही तरीके से चलाने के लिए आपको क्या चाहिए रहेगा, एक पॉलिटिकल टूल, एक पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन चाहिए रहेगा, ठीक है। तो सोसाइटी जो रहता है, society is required to take decision on various aspects, ठीक है। सोसाइटी में जब आप जीते हो तो आपको बहुत सारे मुद्दों पर डिसीजन लेना होगा कि रिसोर्सेस किसको कितने मिले, ठीक है, लीडर कौन बनेगा, कौन डिसीजन लेगा हमारे बेसिस पे। डिसीजन तो लेना, लेकिन वो डिसीजन भी कौन लेगा। अब डिसीजन लेने वाला इंसान है तो उसे आ, मतलब राजा बनेगा वो, या फिर उसको चूज किया जाएगा, या फिर वो डिक्टेटर होगा। तो सोसाइटी हमेशा इस डिलेमा में रहती है कि निर्णय कैसे लिया जाए, ठीक है। सोसाइटी हमेशा इस डिलेमा में रहती है कि निर्णय कैसे लिया जाए। अब निर्णय किस चीज पे लेना है, तो regarding multiple needs and interest of its members. तो मैंने वही बताया कि हमारी बहुत सारी मल्टीपल नीड्स है। हमें आ, सब्जी के दाम भी क्या चाहिए, कम चाहिए, ठीक है। हमें देश की इकोनॉमी को भी आगे बढ़ाना है, ठीक है। हमें यह चाहिए कि फार्मर्स को एमएसपी भी मिले, और हमें यह भी चाहिए कि हमें जो फसल मिल रही है वो कम दामों पर मिल जाए, समझ रहे हो, ठीक है। तो ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, सारी चीजें चाहिए। और अब इन सारी चीजों के लिए डिसीजन कौन लेगा, ठीक है। अब सोसाइटी में रह रहे हैं तो क्या होता है ना, भीड़ का कोई चेहरा नहीं होता है, एक चीज समझ लेना, भीड़ का कोई चेहरा नहीं होता है। तो वो भीड़ में आप किससे बोलोगे कि आप डिसीजन लो, ठीक। तो उस सेंस में बहुत सारे सवाल आते हैं हमारे सामने, ठीक। Some form of political organisation and collective decision making is essential, ठीक है। देयरफॉर लगाओ, यहाँ पे लगाए तो देयरफॉर अब जब डिसीजन लेना है, डिसीजन मल्टीपल नीड्स पे लेना है, तो इस कारण से क्या होगा कि आपको किसी ना किसी तरह की पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन चाहिए जो आपके बिहाफ पे, ठीक है, आपके लिए डिसीजन ले सके। समझ पा रहे हो ना? देखो मैं आपको इन डिटेल समझाते जा रहा हूं, अभी कंक्लूजन में दो मिनट में हम इस चीज को समअप भी कर सकते हैं, लेकिन आप जितनी डिटेल में समझोगे उतना अच्छा इंप्रिंट होगा, ठीक है। तो क्या है कि आप जब एक सोसाइटी में रहते हो तो आपको डिसीजन लेना पड़ते हैं, डिसीजन मल्टीपल नीड्स पे लेना पड़ता है, क्योंकि आपकी मल्टीपल नीड्स जो रहती है वो कंफ्लिक्टिंग भी हो सकती है, वो कॉन्ट्राडिक्टरी भी हो सकती है। तो अब डिसीजन कौन लेगा, एक कोई भीड़ का तो कोई चेहरा नहीं होता है, तो इसके लिए हमें एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन चाहिए रहेगी। Therefore some form of political organisation and collective decision making is essential, जो सबके बिहाफ पे कोई डिसीजन ले सके, ठीक है। तो अब वो डिसीजन लेने के लिए क्या होगा कि emergence of various organisations and institutions, social and political. तो डिसीजन लेने का काम जैसे डेमोक्रेसी तो चलो कह लो कि रिसेंट फिनोमिना हो गया, लेकिन जब हम आदिवासी जंगलों में रहा करते थे या फिर कह सकते हैं जब हम अर्ली ह्यूमंस थे, तो तब भी हमने क्या करना स्टार्ट कर दिया, अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन बनाना चालू कर दिया। जैसे अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन में कि पहले हम फैमिली के फॉर्म में आए, तो एक फैमिली में क्या होता था, फैमिली का जो हेड होता था वो फैमिली के बिहाफ पर डिसीजन ले लेता था, तो वो इंडिविजुअल से हमने फैमिली का यूनिट बनाया जिसमें हम डिसीजन लेने लगे, ठीक है। फिर क्या होता, सोसाइटी जैसे बनी तो हमने कास्ट वगैरह ये सारी चीजें, टाउन ये सारी चीजें बनाई है, ठीक है। तो हमने क्या स्टार्ट कर दिया, जो प्रॉब्लम थी कि सोसाइटी में क्या होता है, डिसीजन लेना पड़ता है और डिसीजन मल्टीपल नीड्स को लेकर लेना होता है, उसके लिए हमें कुछ ऑर्गेनाइजेशन चाहिए। तो पहले हमने हमारे लेवल पे हमने फैमिली बनाई, हमने कुछ कह सकते हैं कि कबीले वगैरह जैसे बनाना चालू करें, वो सिस्टम चलता रहा। फिर जब ऑर्गेनाइजेशन बनने का सिस्टम चल रहा था ना, तो अमंग सच इंस्टीट्यूशंस और organisations government play an important part, ठीक है। तो ये ऑर्गेनाइजेशन जब बनी तो इन्हीं में एक ऑर्गेनाइजेशन गवर्नमेंट भी बनी, इन्हीं इंस्टीट्यूशंस के डिसीजन लेने में गवर्नमेंट ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। तो अभी बहुत सारे बच्चे अब इस कंक्लूजन पे पहुंच गए होंगे कि politics is what the government do. आ गया समझ में? अभी आपने ये सोचा होगा, लेकिन ये आधा सत्य है, ठीक है, ये आधा सत्य है। क्यों? क्योंकि Politics, what is politics में सिर्फ आप ये नहीं बोल सकते हो कि इंस्टीट्यूशन की जरूरत थी। अभी तक जितना समझा उस बेसिस पे आप एक कहानी ये बना सकते हो ना कि क्या होता है, Politics की कंट्राडिक्टरी इमेजेस हैं, लेकिन Politics जरूरी है, वो हमारी सोसाइटी का इंटीग्रल पार्ट है, क्योंकि हमें डिसीजन लेना होता है और डिसीजन हर इंसान के बस की नहीं होती लेना, मल्टीपल डिसीजन लेना होते हैं, कंट्राडिक्टरी कंफ्लिक्टिंग डिसीजन हो सकते हैं। तो इस सेंस में ऑर्गेनाइजेशन बना पड़े, बनाना पड़ेगी और गवर्नमेंट एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन होती है जो डिसीजन ले सकती है, ठीक है, यहां तक बात सही है। लेकिन सिर्फ गवर्नमेंट ही Politics नहीं होती है, ठीक है। आखिरकार गवर्नमेंट को बना कौन रहा है? हम ही लोग बनाते हैं, ठीक है। अब जब हम ही लोग गवर्नमेंट को बनाते हैं तो हम ये भी कह सकते हैं कि Politics हमसे है और हमसे ही गवर्नमेंट है, हमने ही गवर्नमेंट को अधिकार दिए हैं कि वो हमारे बिहाफ पे डिसीजन ले सके, ठीक है। तो आगे कहानी बढ़ाते हैं कि politics is not confined to the affairs of government, ठीक है। Politics सिर्फ गवर्नमेंट के अफेयर तक कंफाइंड नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट जो डिसीजन ले रही है अल्टीमेटली वो डिसीजन हमें ही आ, मतलब हमारे ऊपर ही इंपैक्ट क्रिएट करने वाले हैं। कैसे? तो जैसे हम देखेंगे relation between politics and government, समझना आपने तो क्या कर दिया, आपने डेमोक्रेसी है भैया, आपने वोट दिया, वोट देने के बाद आपने गवर्नमेंट को चूज किया, पॉलिटिकल लीडर्स को, वो गवर्नमेंट आपके बिहाफ पर डिसीजन ले रही है। लेकिन जब गवर्नमेंट जो डिसीजन लेगी ना, तो those decisions of government would influence the life of people, ठीक है। तो गवर्नमेंट जो भी डिसीजन लेगी वो डिसीजन क्या करेंगे, हमारे जीवन को इन्फ्लुएंस करने वाले हैं। गवर्नमेंट के डिसीजंस गुड डिसीजंस भी होते हैं, बैड डिसीजंस भी होते हैं। समझना भी इस कंसेप्ट को बहुत अच्छी तरह से कि क्यों गवर्नमेंट सिर्फ Politics तक कंफाइंड नहीं होती है, या फिर सॉरी, क्यों Politics सिर्फ गवर्नमेंट तक कंफाइंड नहीं होती है। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट तो डिसीजन ले रही है, लेकिन गवर्नमेंट के डिसीजन जरूरी थोड़ी ना कि हमेशा ही सही हो, ठीक है। गवर्नमेंट ने कुछ अच्छे डिसीजन लिए, जैसे फॉर एग्जांपल बताते हैं, गवर्नमेंट कुछ अच्छे डिसीजन लिए कि गवर्नमेंट ने रोड बनाए, गवर्नमेंट ने रोड बनाया तो उससे क्या हो रहा है कि ट्रांसपोर्टेशन इजी हो गया, बच्चे स्कूल टाइम से पहुंच पाते हैं, अगर एक्सीडेंट्स वगैरह होते हैं तो वो अच्छा रास्ता है तो किसी भी टाइम पीरियड में, चाहे बरसात हो रही हो, चाहे गर्मी हो, चाहे विंटर्स हो, जो मरीज है वो हॉस्पिटल तक पहुंच सकता है, ठीक है। तो गवर्नमेंट के डिसीजन लेने से हमारी लाइफ इन्फ्लुएंस हो रही है, ठीक। दूसरी चीज जैसे क्या देखते हैं हम कि कुछ गवर्नमेंट के बैड डिसीजंस भी होते हैं। गवर्नमेंट के बैड डिसीजंस क्या होते हैं कि गवर्नमेंट ने मान लो गवर्नमेंट कुछ पॉलिटिकल लीडर्स ने अपनी जेबें भरने के लिए, देखो Politics की एक इमेज वो बिल्कुल सही है कि सेल्फ इंटरेस्ट को फुलफिल किया जाता है, तो अपनी जेब भरने के लिए गवर्नमेंट के कुछ पॉलिटिकल लीडर्स ने क्या कर दिया, एक टेंडर को अप्रूव कर दिया जिसमें हुआ हुआ कुछ नहीं है, बस सब पॉलिटिशियंस ने अपने अपने पैसे बांट लिए। तो ये बैड डिसीजन, इससे अल्टीमेटली क्या हो रहा है, हमारे ऊपर इंपैक्ट आ रहा है। गवर्नमेंट ने सही समय पे लॉकडाउन अनाउंस कर दिया तो कह सकते हैं हम कि स्प्रेड नहीं हुआ कोरोना वायरस, ठीक है। अगर वो लॉकडाउन में देरी हो जाती तो कोरोना वायरस स्प्रेड हो जाता, ठीक है। या फिर इसका दूसरा डायमेंशन देखिए तो बोलते हैं कि लॉकडाउन हो गया तो इकोनॉमी के ऊपर इंपैक्ट हो गया। तो गवर्नमेंट जो डिसीजन ले रही है वो हमारी लाइफ को इन्फ्लुएंस करता है, ठीक। यही सवाल आपसे अगर पूछा जाए कि आप एक दिन में बताओ कि एक दिन में आपको कितने ऐसे मोमेंट्स फील करना पड़ते हैं, फेस करना पड़ते हैं जहां पे गवर्नमेंट के द्वारा जो डिसीजन लिए गए हैं वो आपकी लाइफ को इन्फ्लुएंस करते हैं। अब पेट्रोल के प्राइस क्या रहने वाले हैं गवर्नमेंट तय करती है और वो प्राइस आपके जेब के ऊपर वजन डालता है या वजन नहीं डालता है। तो गवर्नमेंट के डिसीजन कितने ज्यादा हद तक हमें इन्फ्लुएंस करते हैं, मानते हो इस चीज को, ठीक है। तो since the action of government affect us deeply, therefore people should take interest in what government is doing. देखो ट्विस्ट आया कहानी में, Politics में गवर्नमेंट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। पिछली स्लाइड तक इतना बता दिया मैंने आपको, लेकिन politics is not confined to the affairs of government. सिर्फ गवर्नमेंट जो कर रही है वहां तक सीमित नहीं है Politics. क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट तो अच्छा भी कर सकती है, बुरा भी कर सकती है। तो अब जब आपको यह पता है कि गवर्नमेंट के डिसीजन आपको डीपली अफेक्ट करते हैं, तो इस सेंस में therefore people should take interest in what government is doing. तो इसलिए लोगों को जागरूक रहना होगा, Politics में लोगों को भी उतरना पड़ेगा। कीचड़ है तो उस कीचड़ को साफ करने के लिए आपको कीचड़ में जाना पड़ेगा, दूर से शू शू करने से कीचड़ नहीं उड़ जाएगा, ठीक है। तो उस सेंस में क्या होता है कि हमें भी क्या करना होगा, एक्टिवली इंटरेस्ट लेना होगा, पार्टिसिपेट करना होगा। अब सवाल ये कि सर हम कैसे जाएंगे, हम कैसे पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। Therefore people should take interest. तो how people should take interest, ये सवाल आएगा। टोपी लगाओ, हाथ जोड़ो, घर के सामने चले जाओ, किसी के वोट मांगो, ठीक है। ऐसे ही तो आपको Politics में जाना है, नहीं ऐसा नहीं है, ठीक है। How people should take interest in the politics, तो उस चीज का देखो मैं आपको एक बहुत अच्छा नमूना प्रस्तुत करता हूं आपके सामने। क्या कि पॉलिटिशियंस जो है करप्ट हैं, तो आपकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, क्योंकि करप्ट हैं तो वो पैसा तो देश का खा रहे हैं, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप आवाज उठाओ, ठीक है, आप एसोसिएशन बनाओ। तो जैसे अब क्या होता है कि किसान अगर प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो किसान प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं? देखो आज जब ये वीडियो शूट हो रहा है तो आज के आजू बाजू जो आप अगर न्यूज फॉलो करते हो तो यही सारी चीजें चल रही हैं और मैं आपको वो उन्हीं न्यूज से कनेक्ट करवा के दे रहा हूं टॉपिक, ठीक है। तो आपको उस चीज को समझना भी अच्छे से कि कैसे ये सब्जेक्ट हमारे रियल लाइफ से जुड़ा हुआ है, समझ पा रहे हो ना, कैसे ये सब्जेक्ट हमारी रियल लाइफ से जुड़ा हुआ है। तो अगर किसान प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो वो क्यों कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें लग रहा है कि गवर्नमेंट के जो डिसीजंस है they are affecting them deeply, ठीक है। और गवर्नमेंट के डिसीजन अगर उन्हें ऐसा लगता है कि गलत है तो गलत डिसीजंस के अगेंस्ट में हमें इंटरेस्ट लेना होगा गवर्नमेंट के काम में। हम कैसे इंटरेस्ट लेंगे, तो हम प्रोटेस्ट करें, हम एसोसिएशन बनाए। तो किसान रोड पे उतर आए, उन्होंने बोला कि गवर्नमेंट जो करेगी वही सही नहीं होगा, ठीक है। Politics में हमारा भी उतना ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो लोग क्या करते हैं, एसोसिएशंस बनाते हैं। अगर एसोसिएशन बनाए हैं, एसोसिएशन बना के अपनी बात रखते हैं, अगर बात नहीं मानी जाती तो वो लोग रोड पे भी उतरते हैं, प्रोटेस्ट भी करते हैं, वो धरना रखते हैं, और ऐसे कितने ही मूवमेंट हुए हैं, ठीक है। तो ये दर्शाते हैं कि Politics में गवर्नमेंट का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है डिसीजन लेने में, लेकिन गवर्नमेंट की जो इच्छा होगी वो डिसीजन नहीं लेगी गवर्नमेंट, वहां पे लोगों का भी उतना ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। और ये एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, या फिर कह सकते हैं एक अवेयर सिटीजन की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि as a aware citizen you must and you should take an active interest in the working of government. क्यों? क्योंकि एक जागरूक नागरिक ही एक जागरूक कह सकते हैं डेमोक्रेसी को जीवित रख सकता है, ठीक है। तो सेंस में आपका एक्टिव पार्टिसिपेशन बहुत ज्यादा जरूरी होता है। ये जो क्लास हम ले रहे हैं ना, तो इस क्लास में सिर्फ, इस क्लास को सिर्फ आप, आप, आप पेपर में लिख के आ जाना और मार्क्स ले लेने तक सीमित मत रखना बच्चों। इस क्लास को आप अपने दिमाग में डालने की कोशिश करना है ऐसे, क्योंकि ये जो क्लासेस हैं ये क्लासेस आपकी सोच विकसित करेगी। और मैं चाहता हूं कि आप एक शिक्षित और एक विकसित नागरिक की तरह, ठीक है, सोच के मामले में विकसित, एक विकसित नागरिक की तरह इस देश के उत्थान में अपना सहयोग दो, ठीक है। ये चीज ध्यान रहेगी। तो अब हम इसको कंक्लूड कर सकते हैं। कैसे कंक्लूड कर सकते हैं? देखो हमारे टॉपिक को कि हमने अभी तक जितना भी पढ़ा, Politics क्या है, Politics की कंक्लूजन कर रहे हैं, मैं आपको दो मिनट में स्नैप रिकैप देता हूं। Politics क्या है, तो Politics की बहुत कंफ्लिक्टिंग कंट्राडिक्टरी इमेजेस है, वो सही है या गलत है, सही या गलत है तो कुछ लोगों के लिए वो पब्लिक सर्विस की तरह, कुछ लोगों की तरह स्कैम की तरह, मैनिपुलेशन की तरह, सारी चीजों की तरह है, ठीक है। अब आखिर सही क्या है, वो सही है या गलत है, तो Politics का हम अभी तक नेगेटिव इमेज लेके आए हैं, उसकी रॉन्ग इंटरप्रिटेशन को लेके आए हैं, लेकिन वो हमारी सोसाइटी का इंटीग्रल पार्ट है। हमारे लीडर्स भी बोलते हैं कि we should we should actively participate in politics, ठीक है। अब क्या होता है, क्योंकि Politics में ग्राउंड लेवल पर जैसे देखा जाए डिसीजन लिए जाते हैं और हर इंसान डिसीजन नहीं ले सकता, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। तो अलग अलग इंस्टीट्यूशन बनते हैं, उन्हीं इंस्टीट्यूशन में गवर्नमेंट भी है, ठीक है। उन्हीं इंस्टीट्यूशन में देश को चलाना है ना, क्योंकि सोसाइटी को जब आगे चलाना है तो सोसाइटी के बिहाफ पे डिसीजन लेने के लिए हमने क्या बनाया, सोसाइटी के बिहाफ पे डिसीजन लेने के लिए हमने एक तरह से इंस्टीट्यूशन बनाना चालू किया, जिसमें एक गवर्नमेंट भी इंस्टीट्यूशन है। तो गवर्नमेंट जो इंस्टीट्यूशन है तो गवर्नमेंट डिसीजन लेती है, लेकिन गवर्नमेंट के डिसीजन का मतलब पूरी Politics नहीं होती है। वो गवर्नमेंट के डिसीजन तो सही भी हो सकते हैं, गलत भी हो सकते हैं। तो गवर्नमेंट के डिसीजंस में लोगों का पार्टिसिपेशन बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। तो हम क्या कह सकते हैं कि politics arises from the fact that we have different visions of what is just and desirable for us and our society. तो Politics कहां से डिराइव होती है, कहां से इमर्ज होती है, कि हर इंसान का अलग अलग विजन होता है कि what is just and desirable for us and our society, और क्या सही है क्या गलत है उस चीज में क्या होता है, इट इन्वॉल्व्स मल्टीपल नेगोशिएशंस, ठीक है। अब क्या सही है क्या गलत में मेरे हिसाब से क्या है, मेरे हिसाब से जैसे कि आप एक साल का गवर्नमेंट का जितना भी बजट है ना, सब पूरा एजुकेशन सेक्टर में लगा दो, देश अपने आप डेवलप हो जाएगा। ठीक, ये मेरा मानना है, लेकिन मेरे थॉट से हो सकता है बहुत सारे लोग एग्री ना करें। अब बहुत सारे लोग जब एग्री ना करेंगे मेरे थॉट से तो वो क्या करेंगे, वो अपना ओपिनियन रखेंगे। तो इसके चलते क्या है कि Politics में हम सब हमारे भले के लिए सोचते हैं, हमारे विजन अलग अलग हो सकते हैं और वो जो अलग अलग विजन्स हैं तो इट इन्वॉल्व्स मल्टीपल नेगोशिएशंस, उसके चलते मल्टीपल नेगोशिएशंस होते हैं, लोगों के बीच में भी होते हैं, गवर्नमेंट के बीच में भी होते हैं। ठीक है, तो it involves multiple negotiation related to government and peoples. ठीक है, तो related to the government and people. अब गवर्नमेंट से कैसे डिसीजन जुड़े हुए हैं देखो, समझो यहां पे, it involves what governments do and how they relate to the aspirations of the people. ठीक है, देखो समझना, सबके अलग अलग विजन है और उन विजन के चलते क्या होता है कि बहुत ज्यादा नेगोशिएशन होता है। तो गवर्नमेंट क्या कर रही है, गवर्नमेंट ये सोचती है कि आ, आ, मेरे ये डिसीजन से सही होगा या चीजें उस लेवल पे पहुंच जाएगी। ठीक है, लेकिन वहां पे लोगों का भी क्या होता है, एक एक्टिव पार्टिसिपेशन देखने को मिलता है। कंक्लूजन है जो अभी तक हम पढ़ के आए कि politics is not what government do. ठीक है, Politics इज नॉट लिमिटेड या फिर not confined to the activities of the government. Government अपने लेवल पे काम कर रही है, लेकिन वहीं पे लोगों का स्ट्रगल भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ठीक है, तो it involves how peoples how people struggle and influence decision making. ठीक है, तो गवर्नमेंट डिसीजन मेकिंग करेगी, क्यों? क्योंकि we have given the responsibility to the government to take decisions on our behalf. ठीक है, लेकिन वहीं पे लोगों का एक्टिव पार्टिसिपेशन भी बहुत ज्यादा जरूरी है। तो हम Politics को क्या कह सकते हैं, थोड़ा सा आप आंसर्स में इन वर्ड्स को इंक्लूड कर सकते हो, क्या कि people may be said to engage in political activity और politics can be said that whenever people और whenever they negotiate with each other, with each other मतलब गवर्नमेंट भी हो गई और आपस में भी, with each other and take part in collective activities which are designed to promote social development and help to resolve common problem. ठीक है, सोसाइटी में रह रहे हो तो बहुत सारा uh, बहुत सारी कॉमन प्रॉब्लम्स होगी। कॉमन प्रॉब्लम्स जैसे क्या होगी, एजुकेशन हो गया सबसे इंपॉर्टेंट कॉमन प्रॉब्लम, एजुकेशन हो गया, हेल्थ हो गया, ठीक है, एजुकेशन हेल्थ के बाद में इक्वालिटी हो गई, पॉवर्टी खत्म करना है हमें, ये सारी जो कॉमन प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, इन कॉमन प्रॉब्लम्स को जब आप खत्म करोगे, खत्म कब कर पाओगे, जब आप सही डिसीजन ले पाओगे, ठीक है, तो उससे क्या होगा, सोसाइटी का डेवलपमेंट हो जाएगा। तो Politics क्या होगी कि इस तरह की कॉमन प्रॉब्लम्स सोसाइटल डेवलपमेंट के लिए जब इंडिविजुअल्स जो हैं तो एक दूसरे के साथ में नेगोशिएट करते हैं, डिसीजन मेकिंग प्रोसेस को ट्रांसपेरेंट बनाते हैं, तो वो Politics होती है। अब Politics का मतलब सिर्फ इतना मत रखना आपकी Politics स्कैम होते हैं, Politics मैनिपुलेशन होते हैं, या फिर Politics सिर्फ पब्लिक सर्विस होती है। नो डाउट Politics में ये सारी चीजें होती है, ठीक है, लेकिन आ, मतलब इस सब्जेक्ट को पढ़ने का ऑब्जेक्टिव ये रहना चाहिए कि हम कैसे Politics को और बेहतर बना सके, Politics को कैसे बेहतर बनाया जा सके। और एक चीज आ, मतलब ये कह सकते हैं बोनस में लेके जाओ, प्लस पॉइंट में क्या कि Politics में एक हेल्दी Politics या फिर कह सकते हैं एक मैच्योर्ड Politics तब आएगी जब उसके सिटीजन्स हेल्दी वे में, मैच्योर्ड वे में पार्टिसिपेट करेंगे, सवाल पूछेंगे। सवाल पूछना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्लियर है? तो ये मैंने आपको बताया what is politics. आशा करता हूं चीजें आपको समझ में आई है, ठीक है, what is politics समझ में हो गया। अब What do we study in political theory, ठीक है। तो देखो चीजें कनेक्ट करोगे एक बार और फिर से कनेक्ट कर लो कि पॉलिटिकल थ्योरी एक सब्जेक्ट है, पॉलिटिकल थ्योरी एक सब्जेक्ट है जिसे हम क्या सोच के चलते हैं कि पॉलिटिकल थ्योरी पॉलिटिक्स से जुड़ा हुआ सब्जेक्ट है। तो पॉलिटिक्स की जो आपकी डेफिनेशन थी हमने उसको सही किया, सुधारा कि पॉलिटिक्स का मतलब सिर्फ स्कैम नहीं होता है। पॉलिटिक्स क्या होता है? पॉलिटिक्स लोगों का active participation with the help of government for the development of society and to resolve our common problems, ये पॉलिटिक्स होती है, ठीक है। तो अब ये पॉलिटिक्स होती तो इस सेंस में अगर मैं कहूं पॉलिटिकल मतलब पॉलिटिक्स की इस डेफिनेशन के साथ मैं कहूं कि हाँ ये डेफिनेशन ही हम पॉलिटिकल थ्योरी में पढ़ते हैं, तो और क्या क्या पढ़ते हैं पॉलिटिक्स। अब ये डेफिनेशन आपको समझ में आ गई तो अब आपके मन में जिज्ञासा और जागी होगी कि और क्या क्या पढ़ते हैं, वो सारा सब कुछ हम आपको आगे बताने वाले हैं, समझाने वाले हैं। आशा करता हूं यहां तक चीजें समझ में आई है। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट वीडियो में हम आगे आने वाला टॉपिक पढ़ेंगे Magnet Brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक। इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं। आप सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पर पढ़ सकते हैं, अपने जूनियर सीनियर्स को जरूर बताइए। ये सारे सब्जेक्ट्स जो है वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में आपको यूट्यूब चैनल पर और वेबसाइट पर मिल जाएंगे। Feel free to visit our official website, जहां पर आप इन सारे चीज़ों को अरेंज फॉर्मेट में देख सकते हो और यूट्यूब सेक्शन के प्लेलिस्ट में भी आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले वीडियो के साथ, अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.